दीजी अपने सपनों को पहचान मिनेर वास्टरी सरकल घुमारवी के साथ जेई नीट ड्रॉपर बैच में अपनी सीट बुक करने के लिए अभी कॉल करें 9459175916 हिमाचल प्रदेश में होने वाले उप्चुनावों का बिगुल वश्ते ही कॉंग्रिस पार्टी ने भाजपा को घेरना शुरू कर दिया है पार्टी के प्रदेशा ध्यक्ष कुल्दीप राठों ने मुख्यमंत्री जैराम ठाकुर से भाजपा कारेकाल के चार वर्षों में लिए गए कर्जे और विकास पर किये गए खर्च पर श्वेत पत्र उप्चुनाव से पर्वजारी करने की मांग की है राठों ने कहा कि कॉंग्रेस पार्टी उप्चुनावों के लिए पहले भी तयार थी और अब भी तयार है मही मंडी संसद्यक शेत्र से आश्रे शर्मा के टिकेट मांगने पर उन्होंने कहा कि यहाँ उनका हक है राठों ने कहा कि प्रत्याशियों का चैन आला कमान करता है उन्होंने कहा कि पार्टी उप चुनाव को सेमी फाइनल मान रही है और पार्टी इसे जेत कर ही 2022 के विधान सभा चुनाव को जीते की तंतर है, यह तो लोग तंतर हैं, ठीक है उनको अधिकार है, आशरे शर्मा पिछला चुनाव लड़ें, तो द्वारा टिकेट मांग रहे हैं, उसमें क्या बुरी बात है, पार्टी के हर कार्यकरता को टिकेट मांगने का हक है, लेकिन जिसे भी आला कमान टिकेट देगी, जो तो एक महाल जो है पूरे परदेश में, बारती जनता पार्टी के खिलाफ है, निच्चे तोर पे यह जो चार उप चुनाव है, इन्हें हम सत्ता का सेमी फाइनल मांते हैं, यह सेमी फाइनल कॉंगरिस पार्टी जीतने वाली है, और उसके बार, दो हजार बाइस का जो हमा पारे साथ रहेगा, लेकिन यह जो चार उप चुनाव है, यह अपने आप में मील का पत्थर साबित होंगे मंडी सीट से आश्वेश शर्मा के टिकट मांगे जाने पर कुल्दी प्राठों ने कहा कि कॉंगरिस पार्टी में हर कारिकरता टिकट मांग सकता है, उन्होंने कहा कि टिकट का चयन पार्टी आला कमान करेगी, कॉंगरिस के घोशित उमिदवार सभी को मान्य होगा उन्होंने कहा कि पार्टी उप चुनाव जीत कर दोहजार बाइस में होने बाले विधान सभा चुनाव में जीत हासल कर पुने सत्ता सेन होगी राठों ने कहा कि मंडी से चुड़ाव लड़ने के लिए उन्होंने स्वर्ग ये विर्भदर सिंग की पतनी प्रतिभास सिंग से बात की है और उन्होंने भी पार्टी हाई कमान पर फैसला छोड़ा है राठोर ने कहा कि पार्टी चुनावों में चुनावी मुद्दों के अलावा प्रतियाशी के जीत फैक्टर को धियान में रख कर रनीती तैयार करेगा उनसे मैं मिला भी हूँ, उनसे बात भी की है, उन्होंने पार्टी आला कमान को भी कहा है कि जो पार्टी का निर्देश होगा वो माने देए हर चीज सब बातों का समंझे से रहता है, मुद्दे भी मतोपूर्ण है और हमें ये भी देखना है कि कौन व्यक्ति है जो चुनावी जीतने की ख्शमता रखता हो पार्टी में गुटबाजी के प्रशन पर राठों ने कहा कि संगठन मजबूत और एक चुट है उन्होंने कहा कि पार्टी में व्यक्तिगत महत्मकांग्शा के लिए कोई जगा नहीं है और सभी को पार्टी के नरदेशा नुसार काम करना होगा संगठन पूरा मजबूत है कॉंग्रेस पार्टी का कार्य करता है ठीक है और रही बात भुष्य में क्या होगा वो आने वाला समय बताएगा लेकिन कॉंग्रेस पार्टी का जो संगठन मजबूत है व्यक्तिगत महत्व कांखशाओं के लिए पार्टी में कोई जगा नहीं होती और मैं इस बात पर बिल्कुल विश्वास नहीं रखता मैं पार्टी के अजेंडे को लेके चलाओं मेरा सबी से यह नवेदर रहता है कि म भी इंदरेने हैं वो पार्टी आला कमानने करने हैं सबसे बड़ी बात यह कि चुनाओ के समय में अगर आप सक्रिये हो वो ठीक नहीं है हम तो पहले से सक्रिये हैं जो भी मुद्दे भारती जनता पार्टी के खिलाफ है उन मुद्दों के खिलाफ हम लगातार कॉंग्रिस पार्टी का जो संगठन हैं वो जड़कों में आके अंगलन कर रहा है और आप देख रहे होंगे कि का अंगरिस पार्टी का जो संगठन है वो मझबूत है हम हर चनौती का सामना करने के लिए सक्षा में जो सरकार की नाकामियां रही नहीं हम उज़ागर करेंगे लेकिन हमा आचर के सबसे बड़ी ऑटो डीलर्शिप गोईल मोटर्स में नौकरी करने का सुनेहरा अफसर, सोलज, शिमला, सिर्मा और और की नौर में चाहिए, सेल्स एक्जीक्यूटिव, सर्विस एक्जीक्यूटिव, फेल्ड एक्जीक्यूटिव, मोटर मक्यानिक और ड्राइवर, शांदार करियर समभावना हैं, वह इंडस्ट्री में बेहतरिन सैलरी पैकेज, तो आज ही कॉल करे, 9418035372 पर, और इमेल से भीजे अपना बायो डाटा, hr.goillmotor.com पर.